सरकारे जहां बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ जैसे अभियान चलाकर बेटियों का मात्व बता रही है वहीं दमोजिले के हटानगर के वरिष्ट पत्रकारों और हमेशा कूरितियों के विरद्ध अपने आवाज उठाने वाले समाच से भी रविंद्र अगरवाल की मोद के बाद उनकी इकलोती बेटी ने एसी नजीर पेश की है जो आज के समय में सबको नसीहत बन गई और सभी को देखकर खेयन पड़ा बेटी है तो कल है बेटी किसी से कम नहीं जिहां हटर नगर के रहने वाली अकबार जगत से बीते 45 सालों से नाता वरिष्ट पत्रकार समाच से भी रविंद्र अगरवाल बीते दो माह से गंबीर रूप से बीमार थे बीमारी के दोरान उन्हें उनकी बेटी सारीका अगरवाल जो माइक्रो बैलोजी से पिएचडी कर रही पिता के गंबीर होने के बाद छात्रा सारीका अगरवाल उच्च इलाज के लिए जबल पुर ले हुआ जहां सारीका ने समाज के बुजुर्गों और पंडितों से विचार विमर्षकर अंतिम संसकार के सारे क्रिया कर्म स्वयम करनी के इच्छा रखी पहले तो सब हैरत में पढ़ गए लेकिन बेटी की इच्छा शक्ती देखकर सभी ने सहमती दे दी बस फिर क्या आखों म जब घर से प्रारंब होई तो कंदा भी दिया शम्शान गाट पर जाकर पिंडदान भी किया मुखागनी जल चाप और तिलांजली जैसे कारे भी करवाई जो एक जिम्मेदार बेटे का फर्ज होता है लेकिन यहां ये सब परंपराए एक बेटी ने निभाई शम्शान में नम आखों से बेटी सारी का अगरवाल ने अपने पिता की चिता में अगनी दे कर बेटा ना होने का फर्ज कुछ इस तरह निभाया कि जिसने भी बेटी का सास और हिम्मत देखी उसके मुझ से यही निकला मेरी भी बेटी हो तो सारी का जेसी भारती निश के लिए दमों से इमध्याद चिष्टि की रिपॉर्ट्रिश्ट पत्रकार रविंदर घ्रुवाल का निधन हो गया निधन पर उनकी बेटी सारी का दौरा अंतिम संसकार की सारी क्रियाय संपन्ने कराई गहीं बेटी के यह मानना था कि हम एह संदेश समाज में, नगर में, देश में दें कि बेटी ही, बेटी भी सारे संस्कार संपन ने करा सकती है बेटा ना होना कोई अविशापाली बात नहीं है लेकिन बेटी होना बेटी होना बहुत सोभा की साली बात है, सोभा की की बात है subscribe now to most exciting channel ever